दादी माँ की बहुत ही आसान 40 बेस्ट किचन टिप्स बहुत ही कमाल के हैं, ज़रूर सुने। नंबर एक, अगर आपको थकावट महसूस होने लगे तो थोड़ा सा गुड़ खा लें, यह आपके अंदर एनर्जी को बढ़ाएगा। नंबर दो, प्रेग्नेंट महिलाओं को चेरी खाने से बचना चाहिए। नंबर तीन, चाय पीने से आधा घंटा पहले पानी पीने से जिन लोगों को चाय पीने से कब्ज और गैस की समस्या होती है, वह नहीं होती है। नंबर चार, ज़्यादा अदरक के सेवन से आपके मुंह में छाले पैदा हो सकते हैं। नंबर पाँच, रोज़ तीन चार कच्चे लहसुन की कलियां खाने से फेफड़ों में संक्रमण या सूजन नहीं होता है। नंबर छः, आयुर्वेद के अनुसार सौंफ के दाने को चबाने से मुंह की बदबू से राहत मिलती है। नंबर सात, कम सुनाई देता है तो उंगली पर नारियल का तेल लगाकर कान में फेरें, सुनाई देने लगेगा। नंबर आठ, किशमिश खाने से शरीर में आयरन की कमी पूरी होती है। नंबर नौ, प्याज के कुछ टुकड़े काट कर कमरे में रखने से जुकाम की बीमारी नहीं होती है। नंबर दस, बहुत लोग भुट्टा खा लेने के बाद तुरंत पानी पी लेते हैं, ऐसा बिल्कुल ना करें, इससे पाचन संबंधी समस्या हो सकती है। नंबर ग्यारह, अगर गले में मछली का कांटा फंस जाए तो गुड़ का सेवन करें। नंबर बारह, आज मुझे एक अस्सी साल के बाबा जी ने प्याज का एक ऐसा इस्तेमाल के बारे में बताया जिससे लगभग हर घरों की एक कॉमन प्रॉब्लम आसानी से दूर हो जाएगी और साथ ही साथ हमारे पैसे और समय भी बचेंगे। तो इसके लिए आइए आपको बताते हैं कि करना क्या होगा। सबसे पहले एक पैन में थोड़ा सा पानी डालकर इसे हल्का गर्म कर लेना है। उसके बाद हम इसमें कुछ प्याज के छिलकों को डाल देंगे। प्याज के छिलकों को इसमें हमें अच्छे से मिलाते हुए उसे दो से तीन मिनट तक उबाल लेना है। उसके बाद हमें लेनी है माचिस की तीलियों को। इसमें कुछ माचिस की तीलियों को डाल देना है और साथ ही साथ इसमें हमें चार से पाँच कपूर के टुकड़ों को डालकर इसे दो मिनट तक उबाल लेना है। फिर इसे एक बर्तन में छान कर पानी को हम निकाल लेंगे। इसके बाद इस पानी को स्प्रे वाले बोतल में भर देंगे। सारे पानी को बोतल में भर लेना है। उसके बाद अपने घर में जहाँ जहाँ मच्छर, मक्खियाँ, कॉकरोच, कीड़े मकोड़े आते हैं वहाँ पर स्प्रे कर देंगे। इससे वे आपके घर में कभी नहीं आएंगे और आपके घर से दूर रहेंगे। नंबर तेरह, अंजीर iron, vitamin A, vitamin C, magnesium, potassium और कैल्शियम से भरपूर होता है। जिन लोगों में हीमोग्लोबिन की कमी होती है उन्हें अपने आहार में अंजीर शामिल करना चाहिए।
नंबर चौदह, अंकुरित मेथी में ब्लड सर्कुलेशन को नॉर्मल करने की क्षमता होती है। नंबर पंद्रह, जिन लोगों को मुँह से खून आता है उन्हें जामुन ज़रूर खाना चाहिए। नंबर सोलह, यदि आपकी आँखों में पानी निकलता है तो बादाम के साथ इलायची को पीसकर खाएँ। नंबर सत्रह, आयुर्वेद के अनुसार बरसात के मौसम में दही खाने से जोड़ों के दर्द में समस्या हो सकती है। नंबर अट्ठारह, एक चम्मच दही में चुटकी भर कॉफ़ी पाउडर मिलाकर चेहरे पर लगाने से रंग निखरता है। नंबर उन्नीस, शकरकंद से स्किन और बालों की क्वालिटी में सुधार होता है। नंबर बीस, लीवर की सूजन और कमजोरी को दूर करने के लिए हर रोज़ सुबह शाम एक गिलास पानी में एक चम्मच शहद और एक चम्मच सेब का सिरका मिलाकर पिएँ। नंबर इक्कीस, पेट से जुड़ी तमाम समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए हर रोज़ अनार खाना शुरू कर दीजिए। नंबर बाईस, खजूर के सेवन से दमा की शिकायत दूर होती है। नंबर तेईस, चाय पीने से पहले पानी पीने से आंत पर एक परत बन जाती है, जिससे चाय के एसिडिक इफ़ेक्ट कम हो जाते हैं। नंबर चौबीस, एक नारियल को ऊपर से काट कर उसमें एक चम्मच खसखस के बीज, पाँच से छः बिना बीज के खजूर, बारह से तेरह बादाम, उसमें फिर एक चम्मच खसखस और डालकर नारियल के मुंह को फिर से ढक दें। उसके बाद इस नारियल को गर्म दूध में उबाल दें। ध्यान रखें यह सीधा रहे। उस नारियल को दूध से बाहर निकालकर इसके अंदर की सामग्री को बाहर निकाल लें और बाद में नारियल को टुकड़ों में काटकर इसमें काली मिर्च और नारियल से निकाली गई सामग्री के साथ बारीक पीस लें। उसके बाद इस मिश्रण को आप अगर गर्म दूध में मिलाकर पीते हैं तो इससे आपको सिर दर्द और माइग्रेन की समस्या से छुटकारा मिल जाएगा। नंबर पच्चीस, पेट में गैस हो जाती है तो उसे दूर करने के लिए पुदीना खाएँ। नंबर छब्बीस, पीरियड्स के दौरान पेट में काफ़ी तेज़ दर्द होता है, ऐसे में पेट दर्द से आराम पाने के लिए अदरक का जूस पिएँ। नंबर सत्ताईस, पीलिया होने पर नीम की पत्तियों के रस के साथ शहद मिलाकर सेवन कराया जाए तो पीलिया ठीक हो जाता है। नंबर अट्ठाईस, घर में धन की कमी हो तो घर में कछुआ रखने से धन की वृद्धि होती है। जिस स्थान पर कछुआ होता है वहाँ माँ लक्ष्मी का वास होता है।
नंबर उनतीस, तुलसी के पत्तों को चबाने से फेफड़ों में जमा कफ निकल जाता है। नंबर तीस, जो व्यक्ति रोज हाथ की हथेली और पैरों के तलवे में तेल लगाकर सोते हैं, वो जल्दी बीमार नहीं पड़ते हैं। नंबर इकतीस, सहतूत खाने से पाचन क्रिया बेहतर होती है, सर्दी खांसी में भी फायदा होता है और मूत्र संबंधी कई समस्याओं में भी बहुत फायदेमंद होता है। नंबर बत्तीस, दाएं तरफ करवट लेकर लेटने से जल्दी नींद नहीं आती है। नंबर तैंतीस, गाजर का हलवा खाने से गुर्दों की पथरी टूटकर निकलती है। नंबर चौंतीस, अच्छे पाचन के लिए ग्वार फली खाना चाहिए। नंबर पैंतीस, गुड़हल के फूल को सुखाकर बारीक पीसकर उसमें दही मिलाकर बालों की जड़ों में लगाने से बाल काले और घने होते हैं और रूसी की समस्या भी समाप्त होती है। नंबर छत्तीस, अगर आपको सांप ने काट लिया है तो नागमोहा नामक पौधे का लेप करें, क्योंकि नागमोहा एकमात्र ऐसा पौधा है जो सांप के जहर को तुरंत उतार देता है। नंबर सैंतीस, करौंदे का सेवन करने से कब्ज, गैस और एसिडिटी जैसी पेट की समस्या तो दूर होती ही है, साथ ही लूज मोशन की दिक्कत भी नहीं होती है, उसमें भी आपको काफ़ी आराम मिलता है। नंबर अड़तीस, नारियल के पानी में दो चम्मच नींबू का रस मिलाकर पीने से कुछ ही दिनों में पथरी घुल जाती है और पेशाब के रास्ते बाहर निकल जाती है। नंबर उनतालीस, कसरत करने के पंद्रह मिनट बाद एक गिलास गुनगुने दूध में एक चम्मच घी डालकर पीने से शरीर ताकतवर, मजबूत और आकर्षक होता है। नंबर चालीस, पान का पत्ता कब्ज दूर करने में भी मदद करता है। प्रत्येक भोजन के बाद कुछ ताज़े पान के पत्ते चबाने से डाइजेशन में मदद मिलती है और कब्ज से भी राहत मिलती है। हमारी ये वीडियो सामान्य जानकारी के लिए बनाई गई है। अगर आपको कोई भी बीमारी है तो पहले डॉक्टर से सलाह लें, फिर यह नियम अपनाएं। हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर बताएं। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।